हलो फ्रेंब स्वागत है आपका आपके अपने चानल हसी स्टरी गाइड में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले है कि ओर एड जो इलेट्रिकल ट्रांस्मिशन लाइन है उससे जो है सेफ वर्किंग डिस्टंस कितना होना चाहिए उसके बार में तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि हाई वोल्टेज जो ट्रांस्मिशन लाइन है वो क्या होता है तो सबसे पहला है यहाँ पर हवी यानि कि हाई वोल्टेज लाइन तो इस high voltage transmission line में जो है voltage का जो level होता है वो होता है 100 kV से लेकर 230 kV तक तो यह जो voltage है यह HV के अंडर आता है यानि की high voltage के अंडर आता है फिर उसके बाद है EHV यानि की extra high voltage line तो इसमें जो voltage का जो level है वो होता है 230 kV से लेकर 1000 kV तक थरड है यहां पर UHV यानि कि Ultra High Voltage Lines तो इसमें जो voltage का जो लेवल है वो होता है 1000 KV के अबाव में तुसे UHV कहते है यानि कि Ultra High Voltage Lines कहते है तो इस तरीके से यह High Voltage Transmission Line होती है जिसके बारे में आपको पता होना काफी ज़रुरी है छिली अब जानते हैं कि overhead power line से सेकंड है कि अगर वोल्टेज 11 केवी से लेकर अगर 33 केवी तक है तो उसके बाद है कि अगर वोल्टेज 33 केवी से लेकर 132 केवी तक है तो हमें 4.70 मिटर तक जो है सेफ वर्किंग डिस्टंस रखना है और फिर उसके बाद है कि अगर वोल्टेज 132 केवी से लेकर अगर 273 केवी तक है तो हमें 6.50 मिटर तक जो है सेफ वर्किंग डिस्टंस जो है वो मेंटेन करना है तो इस तरीके से जो है ओरेट पावर लाइन से जो है हमें सेफ वर्किंग डिस्टंस है वो मेंटेन करना होता है तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से बता चल गया होगा औरेट इलेक्रिकल जो पावर लाइन्स है उससे हमें कितना से फ़र्किन डिस्टर्च जो है वो मेंटे करना चीए उसके बार में तो बस आज के लिए इतना ही मिलता है नेक्स फुडूमा इतना टॉपिक के साथ मैं तब तक के लिए टेक क्या बाबाई